माननीय जनरल वी के सिंह, जो कि हमारे राष्ट्र के विदेश राज्य मंत्री हैं, इंद्रेश जी जो कि इसके सूत्रधार हैं FANS के, और हमारे बीच उपस्थित बहुत सारे माननीय अतिथिगण जैसे कि लेफ्टिनेंट जनरल वत्स जो कि मेंबर पार्लियामेंट हैं राज्यसभा के, बाकी मैं सबके नाम नहीं ले पाऊंगा, पर मंच पर आसीन मेरे साथ मेरे पैनल में जो मेरे पैनल की प्रस्तावना है वो इस तरीके से है कि उसमें मेरे साथ जनरल संधू हैं और जेकब थॉमस साहब हैं जो कि पुराने डीजीपी हैं। तो मैंने सब्जेक्ट्स की बात कुछ ऐसे कर दी है और मेरे ऊपर एक बाहर से भी कंस्ट्रेंट लगा है कि जनरल वी के सिंह को पार्लियामेंट में जाना ही है, वहाँ पर विप स्थापित हुआ है। तो हम कुछ ऐसा करेंगे कि पहले मैं कुछ बोलूँगा, फिर हम जनरल वी के सिंह साहब से अनुरोध करेंगे कि वो बोलें, और उसके बाद हम जनरल संधू से आग्रह करेंगे कि वो एक्ट ईस्ट के बारे में बताएं और थॉमस साहब हमारे को मैरीटाइम और कोस्टल सिक्योरिटी के बारे में अपने विचार देंगे। तो इस प्रस्तावना के साथ शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बॉर्डर गार्डिंग के बारे में बताऊंगा और एक्सटर्नल सिक्योरिटी जो हम देखते हैं उसमें आज देश की जो हर एक देश के अंदर एक कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल पार्क का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें सिर्फ फौजें ही नहीं है, फौज के साथ बहुत सारे दूसरी चीज़ें जुड़ी हैं, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स जो डिप्लोमेटिकली ही ये हालत ना आने दे कि लड़ाई हो, जैसा कि डोकलम के बाद देखा गया कि उन्होंने उस चीज़ को ठीक कर लिया, रिजॉल्व कर दिया उसको। तो इसीलिए जनरल वी के सिंह साहब के विचार सुनने हमारे लिए बहुत ज़रूरी होंगे। इसके अलावा बहुत दूसरे साधन हैं, जैसे कि अभी अमेरिका चीन के साथ ट्रेड वॉर्स कर रहा है, लेकिन हम उन तमाम इश्यूज़ के ऊपर इतना टाइम ज़ाया नहीं करेंगे क्योंकि हमने जो पेपर लिखा वो बॉर्डर गार्डिंग पे लिखा। मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ बड़े ब्लंट टर्म्स के अंदर, मैं बहुत जगह पे जाता हूँ, लोगों से बातें करता हूँ, हमें यह भी नहीं मालूम कि हमारी सीमाएं कैसे हैं और किस हालत में हैं। हम बात क्या करते हैं अपने देश की सुरक्षा करने के लिए। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि हिंदुस्तान का जो लैंड बॉर्डर है वो सबसे ज़्यादा किस देश के साथ है, ईमानदारी से जवाब दीजिए।
मैंने चाइना सुना, लेकिन बांग्लादेश के साथ। यह है हमारी हालत। हम जानते नहीं कि हमारी देश की सीमाएं किसके साथ जुड़ी है, और हम बात करते हैं बाहरी सुरक्षा की, और हम संबंधित हैं FANS के साथ, तो हम किसी दूसरे को जाके क्या बता सकते हैं। ये मैं देख रहा हूं, यूनिवर्सिटीज में देख रहा हूं, कॉलेजेस में देख रहा हूं, और जो जर जोरू और जमीन का हकदार नहीं होता वो अपनी सुरक्षा क्या कर सकते हैं। और हमें बता के गए माननीय भैया जी जोशी, जब मैं आर्मी कमांडर था तो मैंने इस बात के ऊपर बहुत जोर दिया था कि सीमा की सुरक्षा सिर्फ सेनाओं की जिम्मेवारी नहीं है, जागरूक हिंदुस्तानी चाहिए हमें। देखिए, हमारी सीमाएं, अब तो ये बात साफ हो गई, पंद्रह हजार किलोमीटर लगभग लैंड बॉर्डर है छह देशों के साथ। बांग्लादेश सबसे ज्यादा है, उसके बाद चीन, पाकिस्तान है। उसके अलावा हमारा मैरीटाइम बॉर्डर है लगभग सात हजार किलोमीटर, जहां पर कि लोग गार्ड करेगा। एक विचार था कि उसको अभी असम राइफल कर रही है, बीच में सुनते थे आईटीबीपी को दे दो, इसका निदान जल्दी कर देना चाहिए। उसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया, जहां जहां हम बॉर्डर डिफेंस कर रहे हैं वहां पर पैरामिलिट्री फोर्सेस को आर्मी के नीचे रखना चाहिए। और तीसरी चीज है कि जो ये बीएसएफ और आईटीबीपी और इस तरह की फोर्सेस हैं, इसके अंदर पैराशूटिंग नहीं होनी चाहिए। कि आज क्या होता है, आईपीएस ऑफिसर आते हैं, ये थॉमस साहब मुझे माफ़ करेंगे और उनके साथी भी माफ़ कर देंगे जो भी यहाँ बैठे हैं आईपीएस के, वो बाहर से आते हैं, उन्होंने उस काडर में नौकरी नहीं की होती और आके बैठ जाते हैं। राजपाल जी सिर ला रहे हैं, मैं खुश हूँ। हाँ, तो आकर और वो ऊपर बैठ जाते हैं। सिंगला साहब ने कोई रिएक्शन नहीं किया तो मेरे को डर लग रहा है, बाद में बात कर लेंगे सिंगला साहब। तो ऐसा है कि ये एक बहुत बड़ी समस्या है हमारे विचार में। और एक बार ये सुझाव दिया गया था कि तमाम लोगों को आप जो बीएसएफ, सीआरपीएफ वगैरह में जाते हैं उनको पहले आर्मी के थ्रू लीजिए, एक एंट्री से उनको इकट्ठा ट्रेनिंग दीजिए और उनको पाँच साल आर्मी में नौकरी कराइए, तो उससे उनमें आर्मी का कल्चर आ जाएगा। ये मेरा ये बहुत पुराना सुझाव है, जब मैं ले-, लेफ्टिनेंट कर्नल था तब दिया गया था और गुजराल साहब ने इसको सहमति दे दी थी, लेकिन फिर इसको लोगों ने ऐसे कर दिया। तो अगर चाहें तो हम ऐसा कर सकते हैं। ऐसी बहुत सारी बातें हैं, समय का अभाव है और वीके सिंह साहब ने पार्लियामेंट जाना है और मैं तो इनका बच्चा रहा, ये नाराज़ हो जाएंगे। तो इसी के साथ मैं इस बात का धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने मुझे ये मौका दिया, मैं अपने विचार रख सका। धन्यवाद। क्या मेरी हिंदी ठीक थी?